ये जानेंगे मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा साल 2015। इस वर्ष आपकी राशि में उन्नति करने वाली योजना आपको हर्षित करेगी, किंतु ये आपके संकल्प और परिश्रम पर ही निर्भर होगा। शनिदेव ग्रह की अष्टम भाव में स्थिति है और राहु को छठे भाव में देखते हुए आपके परिवार को स्वास्थ्य की दृष्टि से अपना अपना ध्यान रखना होगा। थकान और कष्ट आपके स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसीलिए स्वास्थ्य को सही रखने के लिए आपको अपनी मानसिक स्थिति को भी नियंत्रण में रखना होगा। आपके आहार और योग पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। केतु देव भी कुछ ऐसे ही संकेत दे रहे हैं कि यदि आपको कोई भी परेशानी हो तो उस संबंध में अपने सहयोगियों की सलाह अवश्य लें। सभी लोगों को और ख़ासकर स्टूडेंट्स को उनके परिश्रम के अनुसार फल की प्राप्ति अवश्य होगी। इस राशि के लोगों में गुरु बृहस्पति की कृपा होगी। चतुर्थ और पंचम भाव में आपके भाग्यफल सफल होंगे। आपकी अर्थव्यवस्था एक सुनिश्चित मार्ग की तरफ दिखाई देती है। आपका शासक ग्रह मंगल आपको डर व कठिनाइयों से बचने के लिए नया साहस प्रदान करेगा। आप उन्नति करेंगे और आपकी महिमा भी बढ़ सकती है। ग्रहों की दशा आपको ऊपरी शिखर पर ले जा सकती है और आपको लेन देन के कार्यों में भी प्रबलता हो सकती है। व्यवसायिक कार्यों में कुछ अड़चनें आ सकती हैं, किंतु धीरता से निर्णय लेने की आवश्यकता होगी। आप अनचाहे बदलाव का भी अनुभव कर सकते हैं, किंतु बृहस्पति और शनि आपके पद को स्थिर करने में सहायक सिद्ध होंगे। अधिकारीगण और कर्मचारीगण के साथ आपको संबंध सजगता से निभाने होंगे। आप अपने सच्चे संकल्प से ऐसा कर्म का बीज बोएं ताकि आप पूरे वर्ष की मेहनत से लाभ प्राप्त कर सकें। प्रेम संबंध के मामले में अपने कार्य से कुछ समय निकालें और अपने जीवन साथी को दें। कोई भी ऐसी नई योजना बनाएं और अपने साथी को अचानक से उपहार दें ताकि वो प्रसन्न हो। कभी भी अपने साथी पर किसी तरह का दबाव या बोझ न डालें और सदैव अपने साथी के साथ एक दोस्त की तरह व्यवहार करें और स्नेह करते रहें। आपका गृहस्थ जीवन सुखद और शांतिपूर्ण चलता रहेगा और प्रजा में आपको आनंद ही आनंद प्राप्त होता रहेगा। आपका पारिवारिक जीवन सुखी और समृद्ध होगा। वरिष्ठ नागरिकों से सहयोग और प्रेरणा मिलेगी। धन और जीविकोपार्जन के अच्छे योग बनेंगे। मेष राशि के महानुभावों के लिए उमंग और जोश से भरा हुआ अवसर होगा। आप अपनी नई नई योजनाओं में सफलता प्राप्त कर फल प्राप्त करेंगे।
यह भी निर्णय करें कि आपके कष्ट व आपदा की अवधि में आप धन को बचा कर रखें ताकि वह धन आपके अच्छे दिनों में सहायक सिद्ध हो सके। अपनी भावनाओं और मनोकामनाओं पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता पर जोर देने की कोशिश करें। अपने पास सोने या चांदी का चतुर्भुज रखें, लाभ होगा। आपके लिए शनिदेव और राहु देव की पूजा लाभदायी सिद्ध होगी। इसके अलावा आपका जन्म जिस तिथि को हुआ हो उस तिथि और नक्षत्र देव की पूजा भी आपके लिए लाभकारी होगी। AskGanesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।